दोस्तों आज हम बात करेंगे Shiba Inu coin के बारे में। दोस्तों जैसा कि आपको पता होगा कि मार्केट बहुत दिनों से नीचे की तरफ चल रहा था, बट अभी थोड़ा सा बुलिश रन देखा जा रहा है। अगर हम Shiba Inu की बात करें दोस्तों, उन्होंने उसने वन डिजिट को टच कर लिया है। वन डिजिट मतलब एक, क्योंकि अभी अगर हम इसका प्राइस देखें INR में तो आप यहाँ देख सकते हैं इसका प्राइस पॉइंट जीरो जीरो वन ये टच हो चुका है। दोस्तों अभी ये ट्रिपल जीरो के बाद इसका प्राइस यहाँ चल रहा था, ट्रिपल जीरो के बाद कोई डिजिट थी उसमें इसका प्राइस चल रहा था, बट अब ये डबल जीरो के बाद इसका INR में आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ ये वन टच हो चुका है। तो आप यहाँ देख सकते हैं, ठीक है। इसका हम चार्ट देख लेते हैं एक बार। तो चार्ट हमने ये ओपन कर लिया है, इसका हम डे डे का हमने चार्ट लगाया हुआ है यहाँ पर। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ आज भी ये बुलिश रन यहाँ दिखाई दिया है। ये देखिए स्टार्ट हो चुका है, एक ये दिखाई दिया है, ये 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 दिखाई दिया है। ये ट्वेंटी फोर आवर्स की कैंडल है, मतलब एक दिन की एक कैंडल है, ठीक है। और ये जो रेड कलर की लाइन दिख रही है ये हमारा ट्वेंटी एस एम में है, ट्वेंटी ई एम में है, एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज, ठीक है। अगर इसके ऊपर से निकल रहा है तो इसमें एक तेज़ी से देखी जा रही है। अगर हम बैक पीछे की तरफ देखें, पहले हम इसका देखते हैं, वीकली चार्ट करता हूँ फिर आपको ज़्यादा क्लियर हो पाएगा। इसे हम वीकली कर देते हैं, वन वीक का। अब एक कैंडल वन वीक को शो करिए। अगर हम देखें तो इसने यहाँ अपना लो लगाया था पॉइंट जीरो जीरो सिक्स के आसपास, यहाँ तक ये प्राइस पहुँच चुका था, ठीक है। ट्रिपल जीरो के बाद सिक्स तक, तो मतलब सिक्स से वन आया तो इसमें काफ़ी मेहनत लगी। अभी यहाँ देखें तो यहाँ टच करके एक वीक की candle green red green red, फिर एक ग्रीन कैंडल यहाँ बनी हुई है। अभी ये कंटिन्यूस चल रही है वीकली कैंडल। और यहाँ देखें तो ट्वेंटी एस एम ए है दोस्तों। अगर ये ट्वेंटी एस एम ए से ऊपर निकलता है यहाँ तो एक तेज़ी अच्छी खासी आ सकती है, क्योंकि अगर हम पीछे से देखें यहाँ आप देख सकते हैं यहाँ ये प्राइस यहाँ थोड़ा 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 मूव कर रहा था और ट्वेंटी एस एम ए के ऊपर ही एकदम से निकला। देखिए यहाँ तो कितनी तेज़ी एकदम से आई है, उसके बाद ये नीचे नीचे गिरता गया है। और जैसे ही ट्वेंटी एस एम ए के नीचे आया देखिए तो काफ़ी तेज़ी से ये गिरा भी है, ये देखिए। तो फिलहाल अभी ट्वेंटी एस एम ए के नीचे है वीकली चार्ट पर। तो जैसे ही यहाँ आता है तो हम इसमें और तेज़ी की संभावना देख सकते हैं। अब हम इसे डे चार्ट पर देखते हैं। तो दोस्तों बहुत लोगों ने Shiba Inu को लिया हुआ है, जिन्होंने अभी पॉइंट जीरो जीरो सिक्स के प्राइस के आसपास लिया सेवन एट, तो वो भी अभी फ़िलहाल प्रॉफिट में होंगे जिन्होंने खाली इस प्राइस पे किया। बट बहुत लोगों ने इसकी होल्डिंग जो पहले से ली हुई है काफ़ी हाई प्राइस पे इन्होंने लिया हुआ है। तो वन डे का चार्ट लगाते हैं तो आप यहाँ देख सकते हैं कि ये अभी फ़िलहाल यहाँ ट्रेड कर रहा है point zero zero one zero four nine पे। तो पॉइंट ज़ीरो टू जल्दी ही हो जाएगा दोस्तों, ये ज़्यादा टाइम नहीं लेने वाला। यहाँ पर हम इसका वेट कर रहे हैं कि क्या ये वन रुपी पे आएगा। तो दोस्तों वन रुपी आने में काफ़ी टाइम लगेगा। तो फ़िलहाल अभी ये धीरे धीरे बढ़ रहा है, बहुत लोगों की होल्डिंग्स भी है इसमें।
और अगर हम इसका ये देखें R S I R S I full bullish यहाँ शो हो रहा है। देखिए 70 पे दिखा रहा है इसका, तो 70 का मतलब है कि अभी इसमें तेज़ी की संभावना और हो सकती है, क्योंकि ये अपने ओवरबोर्ड जोन में जा रहा है, क्योंकि 80 के ऊपर ओवरबोर्ड जोन हो जाता है, अभी 70 जस्ट क्रॉस कर रहा है, तो अभी और तेज़ी इसमें आ सकती है। तो दोस्तों जिन्होंने होल्ड किया वो बिल्कुल टाइट पकड़ के इसे रखें। अगर इसे, अगर आपको अभी भी ये थोड़े नीचे लेवल में मिलता है तो आप इसमें कुछ अमाउंट इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही था। I hope दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी और आपको काम आई। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना ना भूलें। अगर चैनल पर पहली बार आए तो इसे सब्सक्राइब कर सकते हैं। आज की वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।